Hello friends, welcome back to my channel pratibha bagiya। और आज मैं अपने गार्डन का ओवरव्यू देने वाली हूँ और आप देख रहे होंगे ये वेस्ट मटेरियल में टमाटर लगे हुए हैं। ये टमाटर मैंने खुद से ही ग्रो किए हुए हैं, जो घर के टमाटर यूज़ करने के लिए होते हैं उन्हीं का पल्प मैंने डाल के इसके बीज तैयार किए थे, पौध तैयार की थी और इन्हीं को देखिए ऐसे लगा दिया है मैंने, वो भी वेस्ट मटेरियल में बहुत छोटे छोटे से पॉट में लगाया है। और फिर भी टमाटर देखिए कितने अच्छे से गुच्छों में फले हुए हैं और भी लग रहे हैं। अभी इन सबों में भी देखिए फ्रूट आने शुरू हो गए हैं, फूल तो सभी में भर भर के बन रहे हैं। और देखिए, और वेस्ट मटेरियल में ही मैंने ये बैगन लगाया हुआ है। बैगन से, बैगन भी मैं बहुत हार्वेस्ट कर लेती हूँ, लेकिन बंदर की समस्या हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है, तो बंदर बहुत ज़्यादा आते हैं। और देख लीजिए ये सब कुछ मैंने वेस्ट मटेरियल में ही अपना गार्डन लगाया हुआ है। अब मैं थोड़ा टब वगैरह मैं ले आई थी, जगह कम लग रही थी तो मैं टब वगैरह में भी गोभी वगैरह लगाने के लिए ले आई थी, तो उसमें गोभी काफ़ी सारी लगी हुई थी। अब तो केवल ब्रोकली और पत्ता गोभी ही बची हुई है। और ये देखिए डहलिया लगा हुआ है, डहलिया कितना अच्छे से ब्लूम कर रहा है। इसमें बहुत सारे फूल आए हुए थे और अभी भी बहुत सारी कलियां लगी हुई हैं। और इसको मैंने कैसे लगाया है, कितने इजी तरीके से इतने बड़े पॉट को भर के लगा लिया है। और नीचे पालक वगैरह लगाई हूँ। एक बार मैंने मेथी लगाई थी, मेथी हार्वेस्ट कर ली है। और अभी अभी मैंने देखिए यहाँ आलू हार्वेस्ट किया है और देखिए इतना आलू मिला है मुझे दो ग्रो बैग से, आ, करीब डेढ़ किलो आलू होगा। और यहाँ पे देखिए सब लगे हुए हैं, गेंदा वगैरह है, लहसुन लगा हुआ है। और यहाँ पे शिमला मिर्च देखिए छोटे-छोटे से मेरे यहाँ पे शिमला मिर्च आ रहे हैं, बहुत छोटे-छोटे से बन गए हैं। यहाँ पे देखिए काफ़ी बड़ा सा शिमला मिर्च लगा हुआ है। और मेरे गार्डन में देख लीजिए कितना कुछ जो कुछ भी लगा हुआ है। और धनिया वगैरह मैंने यहाँ जुगाड़ से लगाया हुआ था, धनिया अब ख़त्म हो गई है, मैंने दूसरे कंटेनर में लगा लिया, मेरी नई धनिया तैयार हो गई है। यहाँ पे सोआ लगा हुआ है। और मेथी, मेथी तो मैंने सारी हार्वेस्ट करके आ, सब ख़त्म कर दी है। और यहाँ पे देखिए ब्रोकली लगी हुई है और दो पत्ता गोभी है। और यहाँ भी देखिए शिमला मिर्च लग रहा है, इसमें भी शिमला मिर्च आने शुरू हो गए हैं। और मटर मैंने लगाई थी, मटर को तो बंदरों ने काफ़ी डैमेज कर दिया था। दो चार पौधे जो भी हैं उन्हीं से मैंने मटर भी हार्वेस्ट की थी। एक बार 200 ग्राम के करीब हार्वेस्ट की थी और कल मैं करीब एक मुट्ठा लेके गई हूँ। और यहाँ देखिए काफ़ी अच्छी ब्रोकली लगी हुई है और ब्रोकली ही हार्वेस्ट करने जा रही हूँ मैं। और देखिए, काफ़ी अच्छे से सारे पौधे लगे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा फ्रूटिंग हुई है। और मैंने गोभी तो बहुत सुंदर सुंदर बहुत ढेर सारी लगाई हुई थी और काफ़ी सारी गोभी हार्वेस्ट कर ली है। ये एक लास्ट पौधा बचा हुआ है, इसमें अभी गोभी आई नहीं है। और चलिए, यहाँ देखिए मैंने कुछ गुलाब के पौधे लगाए हैं। एक ये सफ़ेद गुड़हल है और खिल भी रहा है, अब डोरमेंसी से बाहर आ रहा है। और ये देखिए यहाँ ये गुलाब के पौधे काफ़ी बड़े साइज़ का गुलाब खिला हुआ है और एक तो देखिए झड़ भी गया, इससे भी बड़ा था ये। और यहाँ देखिए चना वगैरह लगा हुआ है, इसमें मटर लगी हुई है। जो किचन की मटर होती है वही मैंने लगा दिया था और किचन से ही चना लेके लगा दिया था और काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसका साग वगैरह भी मैंने बनाया है और चना भी लग रहा है कि हार्वेस्ट करने लायक हो गया है। और यहाँ देखिए सब मैरी गोल्ड वगैरह लगे हुए हैं। ये मेरे नए नए से गुलाब के पौधे सब तैयार हो रहे हैं। एक गुलाब देखिए काफ़ी सुंदर सा खिला भी है, अभी मैं उधर से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितना सुंदर गुलाब खिला हुआ है। और ये इसी बार मैंने लगाया हुआ था, अभी दो महीना हुआ होगा इस पौधे को लगाए हुए, एक से डेढ़ महीना ही हुआ होगा। और यहाँ पे देखिए ये गुड़हल पीले कलर का है, बहुत सुंदर गुड़हल खिलता है, ये खिल के बंद हो चुका है। ये गुलाब के पौधे मेरे बहुत अच्छे, बहुत बड़े बड़े से गुलाब खिले थे। और अब फिर से देखिए मैंने कटिंग जब कर दी है और फिर से नई नई शाखाएं आ रही हैं। और ये रहा मेरा कैलेंडुला, काफ़ी खिला है, बहुत खिला, अभी भी खिलता ही जा रहा है। और ये मेरा कोबरा मिर्च, कोबरा मिर्च मैंने चार से पाँच हार्वेस्ट की थी और एक देखिए अभी लगी हुई है। और ये मेरा देसी गुड़हल और ये झुमका गुड़हल है। एक पौधा ये मेरा मिर्च का है और ये तुलसी। यहाँ देखिए जो गेंदा होता है, ये जाफरी वैरायटी का देसी जाफरी गेंदा है, काफ़ी खिला है और इसको मैंने छांव में थोड़ा कर दिया है, धूप थोड़ा कम आए। ये भी झुमका गुड़हल है देखिए। और यहाँ देखिए मैंने ये जो मूली लगाई थी, इसकी वीडियो मैंने शेयर की हुई है कि मैंने इसको कैसे लगाया, कितना अच्छा, कितना सुंदर जर्मिनेशन हुआ है। और जब ये और बड़े हो जाएंगे तब मैं इसकी Update दूंगी आपको। और ये देखिए यहाँ पे एक कैलेंडुला लगा हुआ है और एक मिर्च का इस टायर में, और यहाँ मोगरा। और ये देखिए यहाँ इसकी भी मैंने वीडियो शेयर की हुई है। ये देखिए मेरा गो जो लौकी का पौधा और दो नेनुआ यानी तरोई का पौधा है ये। और यहाँ पे देखिए खीरा निकल रहा है और नेनुआ है। अभी ये देखिए छोटे छोटे से स्प्राउट सब पत्ती बाहर आ रही है। और इसमें देखिए चार पौधे नेनुआ के लगाए हुए हैं और चारों बहुत अच्छे से जर्मिनेट हो गए हैं। इनको मैंने स्प्राउट करके सारे बीजों को लगाया था और बहुत अच्छा जर्मिनेशन हुआ है।
और ये मेरा मैरी गोल्ड के पौधे हैं, इनको मैंने बीजों से तैयार किया था और काफ़ी अच्छा पौधा तैयार हुआ है। और देखिए सब में कली आ गई है और काफ़ी सारी कलियाँ आ गई हैं। और इनकी पिंचिंग वगैरह की थी मैंने, इसलिए पौधे सब बहुत बुशी हैं। और यहाँ आप देख रहे हैं मेरा एक गुड़हल लगा हुआ है, ये ऑरेंज कलर का गुड़हल है और कोलियस दो कलर में है। और ये देखिए मेरा जो टमाटर लगा हुआ है, ये सब कुछ वेस्ट मटेरियल में लगा हुआ है और वैसे ही मैंने तैयार किया है खुद से ही बीजों से और इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है। और ये देखिए, ये यहाँ पे मैंने नर्सरी डाली हुई थी और पौधे बच भी गए हैं, मेरे पास जगह नहीं है अब लगाने के लिए, तो यहीं देखते हैं फिर कहीं जगह बनती है तो। और ये पुदीना पुदीना मैंने गत्ते में देखिए लगाया हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है इसको देख के और काफ़ी देखिए कितना अच्छे से लटक रहा है। और यहाँ थर्माकोल बॉक्स में लहसुन भी लगा हुआ है और मेरा गुलदाउदी लगा हुआ है। ये सारे पॉट्स की वीडियोस हैं मेरे चैनल पर, आप जाके देखेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। ये एक पेड़ देखिए, सरसों काफ़ी अच्छा खिला हुआ था और खूब फल भी गया है। और यहाँ देखिए मैंने नया धनिया जो लगाया हुआ था, ये नया धनिया मेरा तैयार हो गया है। इसमें दो चार बीज पालक के भी हैं। इन सबों को पालक मैं हार्वेस्ट करके निकाल लूँगी, केवल धनिया इसमें रहेगा। और धनिया मैं और लगाने वाली हूँ। और यहाँ पे भी देखिए मेरा ये धनिया इसमें से ख़त्म हुआ है, इसी को मैं पलट के इसमें भी धनिया लगाऊंगी। और मिर्च भी लगा हुआ है यहाँ जो सरसों के साथ। और यहाँ भी देखिए ये नए पौधे सब टमाटर के तैयार हैं, ये वाला। और इसमें भी खूब ज़बरदस्त फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी खूब हो रही है। और ये मेरा पुराना पौधा है, इससे हार्वेस्टिंग की वीडियोज़ हैं मेरे चैनल पर, तो आप जाके देखेंगे। ये देखिए यहाँ टमाटर भी लाल हो रहे हैं, यहाँ भी देखिए टमाटर लाल हो रहे हैं। ये सब हार्वेस्ट कर लूँगी अभी मैं। यहाँ देखिए पालक तैयार हो रहा है, पालक भी ये नया ही लगाया है मैंने अभी। और गुलदाउदी के पौधों को सब मैंने ग्रो बैग में करना शुरू कर दिया है और ये अब अगले साल के लिए कटिंग करके मैंने सेव करके छोड़ दिया है। इनमें से जो नई ब्रांचेज आएंगे उनको मैं सेव करूँगी। और इस बॉटल वाले टमाटर की तो वीडियोस बहुत सारी गई हैं मेरे चैनल पर और देखेंगे काफ़ी अच्छा फ्रूटिंग हुआ है और काफ़ी सारे टमाटर इसमें लगे हुए थे, बहुत अच्छा है। जिनके पास कम जगह है, कम मिट्टी है, वो ऐसे अपने शौक़ को पूरा कर सकते हैं। ये देखिए मेरे टमाटर के ये नए पौधे थे, ये सब में फ्रूटिंग फ्लावरिंग हो रही है और ये देखिए फ्रूट भी बनना शुरू हो गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है इनको देख के। kitchen garden में यही सब कुछ तैयार हो रहा है और आप देखेंगे और बराबर आने वाली वीडियोस में और भी बहुत कुछ देखेंगे। वीडियोस को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.